दोस्तो इस टेक्टर में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है फ्रंट में heavy weight bumper कर जो की company fitted आता है साथ में आपको हीचिंग point भी इस टेक्टर में देखने को मिल जाती है जो कि दोनों साइट से operate हो धी है साथ यहाँ पर आप कापी मजबूत इस tektor का जो front axle देख सकते है ज्योंकि adjustable है जिसे कि आप adjust कर सकते हैं यहाँ पर आप इसकी power steering देख सकते हैं और साथ दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है इस tektor का hydraulic oil filter और यहाँ पर देखने को मिलता है power steering oil filter इसे के साथ यहां पर आपकोुक स्ट्रेक्टर में Alternator देखने को मिल सकता है यहां पर आप डबल डबल पंप देख सकते हैं उसमें आपको motorcycles pump अलग देखने को मिल जाता है जिससे की ज्य जो लाइब का विच्वित बढ़ जाती है इस टेक्टर में आपको 310 DC की क्यूबिक केबिजट्री वाला काफी दमदार इंजिन देखने को मिलता है और साथी दोस्तों एक और खास बात इसके जो हेड लेम्प है काफी बहतरी हैं और लंबे कोक्स वाले साथी LED DRL ग्रिप के साथ देखने को मिलते हैं काफी बहतरी हैं और इसी के साथ साथ दोस्तों बात करते हैं इस टेक्टर की यहां आपको देखने को मिलते हैं काफी फ्रंट में बहतरी इंजाली इसके साथ साथ इसके एर क्लीनर को देखे तो इसमापको 3 स्टेज ओल बाइट टाइप का एर क्लीनर देखने को मिलता है साथ ही यहां आपको देखने को मिल जाता है इस टेक्टर का काफ़ी बड़े वाला रेडियेटर जो की सुद्ध हवा को इंजन तक पहुचाता है जिसे की इंजन गर्म ना हो और साथ साथ दोस्तो अगर इस टेक्टर के हम कूलिंग सिस्टम की बात करें तो यहां जो टेक्टर आपका वाटर कूलिंग सिस्टम के साथ आता है जो कि आप यहां पर देख सकते हैं और साथी दोस्तों, इस ट्रेक्टर में एक और एडवांस फिचर देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है इस ट्रेक्टर का जो है, केर डायरेक 24-7 सिस्टम, जिससे के आप कस्टमर केर से सिद्धे बात कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकरिया हम आगे वीडि मोडल ट्रेक्टर की जो की 50 HP स्रेने का काफी बहतरिन और दमदार ट्रेक्टर है आज के इस वीडियो में हम इस मोडल का फूल डेटल रिवीव करेंगे आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे साथ ही कीमत के बारे में बताएंगे तो चलिए करते हैं बिना किसी देरी की वीड क्लासिक बुशन की देखने को मिल जाती है यहां पर आपको ब schw electronic देखने को मिल जाती है इसके बाद बाथ करते हैं से प्रोटेक्ट करके रखता है जब आपका साइलेंसर गरम हो तो इसमें आपका हाथ ना लग जाए इसके लिए और इसी के साथ साथ दोस्तों इस तेक्टर में आपको देखने को मिलती है काफी बहतरी इंडिगेटर यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको LED DRL टाइप में इं इसके साथ साथ दोस्तों इस तेक्टर में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है हैंड ब्रेक का ओप्सन और साथ साथ दोस्तों इस तेक्टर में आपको जो सीट है वो एडजेस्टेबल जिसे कि आप एडजेस्ट कर सकते हो सीटिंग पोजिशन भी काभी सांदार इस चला इन सब काप को यहां पर इंडिकेशन देखने को मिल जाता है और इसी के साथ साथ यहां पर आपको पार्किंग लाइक और साथ इंडिकेटर वगेला के लिए सिस्टम यहाँ पर आपको इस टेक्टर की हैंड रेस देखने को मिल जाती है इसके बाद दोर्ष्टो Gentlemen रखानक 55 लेटर की फ्यूल टैंक कैपिसिटी देखने को मिलती है और साहर की दोष्टोंड इस टेक्टर के यहाँ पर आपको केयर 24 7 डायरेक्ट जो जो है mention किया हुआ रहे था जिसे कि आप customer के अरदिगारी से सीधे यहीं से बात कर सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों इस टेक्टर में आपको जो ब्रेक है वो तेल में डूबे होगे डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं जिनकी की जिलाइफ है खाफे ज्यादा लोंग है इसी के साथ इस टेक्टर में आपको यहाँ पर push type के पेडल में जो है clutch देखने को मिल जाता है जो की खाफिस सांदार है यहाँ पर आपको एली लिव अगेरा को चलाने के लिए इंडिकेटर होर्न के सांथ लाइट अगेरा के लिए भी system देखने को मिल जाता है इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आपको इस टेक्टर की handraise देखने को मिलती है और इस side की बात करें तो यहाँ पर आपको रेस का प आपको इस टेक्टर के लिए पोजिशन कंट्रोल लिवर और एक ड्राप्टर कंट्रोल लिवर दोनों आपको ड्राइवर के राइट साइड में देखने को मिल जाता है इसी के साथ यहाँ पर आपको इस टेक्टर के जो ऑग्जलरी वालव है उसे operate करने का system भी यही पर दे देखने को मिल जाता है जिससे की सर नेगलने के chances काफी कम रहते हैं और दोस्तों यहाँ पर आप इस टेक्टर का overall look देख सकते हैं जो कि गाफिस सांदार है अब बात करते हैं दोस्तों इस टेक्टर के पीछे की इससे पहले हम बात करें इस टेक्टर के टायर साइज की तो दोस्तों इस टेक्टर में जो फ्रेंटर के टायर है आपको साथ पचास सोला के देखने को मिलते हैं और ग्राउंड क्लेंस की बात करें तो लगबग साड़े 400 मिलेमेटर के आसपास की इस टेक्टर के आपको ग्राउंड क्लेंस देखने को मिल जाती है और वहीं अगर रिय और टाइस का जो है रियल टायर साइज देखने को मिलती है इसके साथ साथ बेक साइट की बात करता है तो यहां पर आपको देखने को मिलती है दोस्तों काभी बेहतरीन ब्रेक लाइट और इंडिकेटर का कॉंबिनेशन पास साल की वारन्टी का डेडिकेटर लोगो यानि सांथी दो लीटर तक का वाटर करे करने के लिए इसके साथ साथ यहां पर आपको थरी सेंसिंग पॉईंट देखने को मिल जाते है और इसके बाद यहां-पर आपको देखने को मिलता है इस टेक्टर के काफ़ बेहतरी और हेवी डुटी डबल डबल ऑक्सलरी वालोग जिस तो इस टेक्टर में आपको reverse speedo का भी option देखने को मिलता है साथ अगर इसके real Excel की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको planetary drive type का सीधा real Excel देखने को मिलता है जो कि काफी मजबूत है और अगर हम इसके hydraulic की बात करें तो इसमें आपको कैसे लगे हमें जरूर बताए साथ अगर आपको इसके बारे में और अदिक जानकारी चीए तो नीचे comment box में comment करें वहीं दोस्तों अगर इसके कीमत की बारे में आपको जानना है तो नीचे description में चेक कर सकते हैं और अगर आपको यहाँ जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें चेनल पर नहीं तो दोस्तों चेनल को सुस्क्राइब करना ना बोले साथ बेल आइकन को प्रेश करें ताकि ऐसी ही नही नही जानकारी आपको मिलती रहे